Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे। और जहां तक बात करते हैं क्रिप्टो मार्केट की, तो क्रिप्टो मार्केट में अच्छी हरियाली हमने देखी, लेकिन आज अगर आप देखेंगे सैटरडे आ चुका है, वीकेंड्स का टाइम है और bitcoin ने फिर से यहाँ पे जो है गेम किया है। और मार्केट में आप देखो पिछले एक महीने से गेम ही हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। ना तो bitcoin के लेवल ज़्यादा डंप हो रहे हैं, ना ही bitcoin बत्तीस हज़ार को टच कर पा रहा है। इकतीस हज़ार आठ सौ को छूने के बाद भी अगर आप देखो इकतीस हज़ार आठ सौ को टच किया, बत्तीस हज़ार की एक उम्मीद यहाँ पे दिखाई bitcoin ने, लेकिन वहाँ भी चकमा दे दिया। वहाँ भी आप देखो सीधा सीधा प्राइस में डंप देखने को मिला। और ये डंप क्यों देखने को मिला है, मैंने आपको एक चीज़ कही थी कि मार्केट ना, मार्केट में आप देखो bitcoin का प्राइस, bitcoin का प्राइस बढ़ना और घटना ये बहुत मैटर करता है फ्यूचर ट्रेड पे भी। जी हाँ, फ्यूचर ट्रेड कहीं ना कहीं अगर आप देखो बहुत सारे ऐसे कॉइन्स हमने देखे हैं जिसकी फ्यूचर ट्रेड अवेलेबल नहीं होती। आप खुद नोटिस कीजिएगा, अभी दो दिन पहले एक कॉइन एक सौ सत्तर परसेंट पंप हो रहा था, ओ एन जी कॉइन था, ठीक है। अब वो उसकी फ्यूचर ट्रेड अवेलेबल नहीं थी, उसमें आप फ्यूचर ट्रेड नहीं कर सकते थे। एक सौ सत्तर परसेंट वो पंप हुआ, लेकिन कुछ ही घंटों में कहाँ पे आ गया, बीस परसेंट पे आ गया। समझ रहे हो? अगर ऐसा ही कोई फ्यूचर ट्रेड वाला कॉइन होता तो आपको पता नहीं कितने दिन लग जाते उसको बीस परसेंट पे आने में, शायद शायद आता भी नहीं वो, है ना। तो भैया फ्यूचर ट्रेड बहुत मैटर करती है, और फ्यूचर ट्रेड भैया bitcoin को यहाँ पे bitcoin से एक तरह से bitcoin को नचा भी रही है, और bitcoin नाच भी रहा है। क्यों? क्योंकि फ्यूचर ट्रेड के ज़रिए मार्केट लिक्विडेशन करता है अच्छे खासे, ठीक है। अब मार्केट एक ही धुन में नहीं चल सकता, है ना। मार्केट चलता है फ्यूचर ट्रेड ट्रेडर्स के अकॉर्डिंग कि वो कहाँ पे ट्रेड ले रहे हैं, लॉन्ग की ले रहे हैं, शॉर्ट की ले रहे हैं, उनको कैसे मैं लिक्विडेट कर सकता हूँ। ये मार्केट की रियलिटी है। और एक चीज़ हमने आपके साथ शेयर की थी कि मार्केट लिक्विडेशन के लिए कुछ भी कर सकता है। तो जो कहते हैं कि फ्यूचर ट्रेड का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता मार्केट के ऊपर, मार्केट अपनी धुन में चलता है, नहीं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आपकी लॉन्ग्स और शॉर्ट्स की पोजीशन ही bitcoin का हाव भाव तय करती है कि वो क्या करेगा, ठीक है। कुछ केसेस में अगर बात करें तो चीज़ें सीधी चलती हैं, लेकिन भैया मोस्टली चाहे bitcoin हो चाहे बाकी फ्यूचर ट्रेड वाले कॉइन्स हो, सभी कॉइन्स नाच रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग्स और शॉर्ट्स की पोजीशन के अकॉर्डिंग। किस तरह से लॉन्ग्स वालों को लिक्विडेट करना है, किस तरह से शॉर्ट्स वालों को करना है। मार्केट में लिक्विडेशन होते ही क्यों है? मार्केट अगर अपनी सीधी धुन में चले, या जो bitcoin चौबीस हज़ार आठ सौ से इकतीस हज़ार आठ सौ हिट कर ले, वो bitcoin एक बार भी अट्ठाईस हज़ार पे ना आए, ठीक है। आप खुद इमेजिन करो कि कितना बड़ा गेम होता है फ्यूचर ट्रेड के अंदर, है ना। सिर्फ और सिर्फ और कुछ भी नहीं है, ये लिक्विडेशन वाले गेम है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे अब जो है अच्छे खासे लिक्विडेशन लॉन्ग वालों के कर दिए, पहले थोड़ा मार्केट को बुलिश कर दो और लॉन्ग्स की पोजीशन लगे, फिर गिर जाओ, फिर यहाँ पे शॉर्ट्स की पोजीशन लगे और फिर पंप हो जाओ। तो ये ये क्या होता है? ये सिर्फ पंप डंप, ये क्या होता है? ये सिर्फ लिक्विडेशन के गेम होते हैं। लेकिन bitcoin अब चल रहा है तीस हज़ार तीन सौ पे, तो काफ़ी दिनों से बस bitcoin अगर नीचे भी जाता है तो आ जाता है तीस हज़ार पे, तीस हज़ार से ऊपर, और इकतीस हज़ार पे भी जाता है तो आ जाता है तीस हज़ार पे। तीस हज़ार का लेवल एक ऐसा लेवल हो गया जो bitcoin को कहीं ना कहीं बहुत पसंद है और इसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा bitcoin में थोड़ा सा वेट करो, वीकेंड्स का टाइम है, मे बी इकतीस हज़ार का लेवल bitcoin हमको फिर से दिखाए, ठीक है। अभी ये गेम और भी कंटिन्यू चलेगा और जैसे जैसे एफ ओ एम सी की मीटिंग नज़दीक आएगी वैसे वैसे चीज़ें क्लियर होंगी कि आगे क्या हो सकता है। जैसे मंथली क्लोजिंग का टाइम और एफ ओ एम सी की मीटिंग सब लास्ट वीक में है, तो उसका वेट ज़रूर कीजिएगा। तो जहां पूरी मार्केट एक तरफ रेड में चल रही है, लेकिन एक क्रिप्टो ऐसी है जो आपको ज़्यादा नहीं ग्रीन में ज़रूर देखने को मिल रही है और उसका ग्रीन में आना ही बहुत बड़ी बात है। हम shiba inu की बात कर रहे हैं और कल से हम टेलीग्राम पे भी शेयर कर रहे हैं। shiba inu की चाल जिस तरह की चल रही है, डेफिनेटली जुलाई मंथ के अंदर एक स्टेज तैयार यहाँ पे कर रहा है shiba inu. अगर ये स्टेज तैयार हो जाता है और 0.4 टाइम 01 के लेवल दिखा देता है shiba inu, इससे ऊपर क्लोजिंग देता है जुलाई मंथ की, तो जो हम अगस्त सितंबर अक्टूबर की बात कर रहे हैं, ये तीन महीने में कोई भी एक महीना ऐसा होने वाला है जिसमें हम बड़ा पंप देख पाएंगे shiba inu का, जो लेके जाएगा 0.4 टाइम 03 और 4 के लेवल पे। तो shiba inu में डेफिनेटली ये ट्रेन अब थोड़ी थोड़ी, अगर आप देखो 0.5 टाइम 0758 के लेवल थे, आज जो इसने अभी हाई लगाया है 853 तक लगा दिया है। मतलब एक ज़ीरो किल करने के लिए कहीं ना कहीं shiba inu आगे बढ़ रहा है। और अगले कुछ दिनों में जैसे जैसे bitcoin की चाल रहेगी, मे बी आपको ये ज़ीरो किल होती दिखे। एक ज़ीरो जो पाँच ज़ीरो काफ़ी टाइम से लेके बैठा है, इस एक ज़ीरो को shiba inu बाय बाय कह दे। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक तरह से मार्केट में एक करेक्शन, लिटिल करेक्शन हम कहेंगे, फाइव टू सिक्स परसेंट आपको बहुत सारे कॉइन्स डाउन देखने को मिल रहे हैं। ऐसे में एक कॉइन का जो पंप है वो हमको जल्दी देखने को मिल सकता है और वो कॉइन है X M R. No doubt X M R one twenty six dollar से वन सेवेंटी टू डॉलर तक गया है, लेकिन अगर आप इस कॉइन को देखोगे, आपने देखा bitcoin कैश को उड़ते हुए काफ़ी अच्छा पंप हुआ, आपने आवे को देखा वो भी अच्छे मोमेंटम दिखाए। आपने कंपाउंड को देखा होगा जो कि तकरीबन तकरीबन डबल हो चुका है। इसके बाद जो नंबर लग सकता है, एक क्रिप्टो और है जिसका नाम है डैश और एक्सएमआर। एक्सएमआर का जो टारगेट आप लेके चल सकते हो, अगर आपको ये वन फिफ्टी से लेके वन सिक्सटी की रेंज में मिलती है, जो कि आपको मिल भी रही है इस टाइम पे, ठीक है, तो एक अच्छी एंट्री यहाँ पे बन सकती है। और इसका जो टारगेट आप लेके चल सकते हो, ठीक है, होल्ड करना पड़ेगा आपको। शॉर्ट टर्म के लिए आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म में भी आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। अगर हम मंथली टाइम फ्रेम पे चले तो भैया ये कॉइन आपको जल्दी ही 200 से लेके 250 डॉलर भी पार होता हुआ दिख सकता है ना। 250 डॉलर का टारगेट आप लेके चल सकते हो इस कॉइन के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। लेने से पहले अपनी भी रिसर्च कीजिएगा, ठीक है। और शॉर्ट टर्म मीन्स या तो इस महीने भी हो सकता है, अगले महीने भी हो सकता है, या फिर सितंबर अक्टूबर, अक्टूबर तक का टाइम है। और डेफिनेटली ये आपको 200-250 डॉलर की रेंज आपको दिखा सकता है शॉर्ट टर्म में। अगर आप फ्यूचर ट्रेड करते हैं तो फ्यूचर ट्रेड के लिए आप हमेशा ध्यान में रखिए, आपको यहाँ पे लिक्विडेशन देखना पड़ेगा, किस कॉइन में कितना लिक्विडेशन हो रहा है, एक घंटे में कितना हुआ है, चार घंटे में कितना हो चुका है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं और कुछ रियल टाइम लिक्विडेशंस भी होते हैं जिनमें आप आ, ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको ट्रेड कहाँ पे लेना है, उस कॉइन में आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है या नहीं मिल रही है, ठीक है। तो ये आपको नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पिछले एक घंटे में देखो, पूरा चार्ट आप देखोगे लाल लाल लाल, मतलब शॉर्ट वालों के लिक्विडेशन हुए हैं। अगर हम शॉर्ट वालों की बात करें, पिछले एक घंटे में 1.4 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन हुए हैं। चार घंटे में 3.4 मिलियन डॉलर के शॉर्ट वालों के लिक्विडेशन हुए हैं। ये तो पिछले एक घंटे की बात है, लेकिन अगर आप पिछले 24 घंटे में देखेंगे तो 149 मिलियन डॉलर मार्केट जो गिरी है, 149 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन bitcoin ने, क्रिप्टो मार्केट ने कर दिए लॉन्ग वालों के। आप देखो मार्केट लिक्विडेशन के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। 56,000 ट्रेडर लिक्विडेट हुए और टोटल लिक्विडेशन 186 मिलियन डॉलर तक जा पहुंचा है। तो मार्केट में कुछ भी हो सकता है और मार्केट आपका और आपको लिक्विडेट करने के लिए कुछ भी कर सकता है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि फ्यूचर ट्रेड में ज़रूरी है टाइम पे प्रॉफिट बुक करना। आप देखो कुछ रियल टाइम लिक्विडेशंस हो रहे हैं यहाँ पे। आप देखो मैटिक ने अभी अभी फोर थाउजेंड डॉलर के लिक्विडेशन किए हैं शॉर्ट वालों के। ये लाल निशान आप देख रहे हो शॉर्ट्स वाले लिक्विडेशन है। अगर कोई ग्रीन में आपको दिखेगा तो ग्रीन में आप देखोगे ये लॉन्ग वालों के लिक्विडेशन है। तो आप देखो ये शॉर्ट वालों के, अगर आप देखो सबसे पहले है मैटिक, उसके बाद dogecoin के अंदर भी शॉर्ट वालों के लिक्विडेशन हो रहे हैं। dogecoin ने अभी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का एक लिक्विडेशन किया है, ठीक है। उसके बाद dogecoin ने यहाँ पे और भी लिक्विडेशन किया है थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर का, बड़े बड़े लिक्विडेशन है, टेन थाउजेंड डॉलर का, एटीन थाउजेंड डॉलर का। तो dogecoin में इस टाइम पे डेफिनेटली पंप आ रहा होगा। तो थोड़ा dogecoin के चार्ट के ऊपर चलते हैं। तो बिल्कुल आप देख सकते हो dogecoin में जो लिक्विडेशन हो रहे हैं ये पंप नहीं है, ये सिर्फ एक लिक्विडेशन वाला गेम है जिसके अंदर अभी आपको हमने दिखाया पचास हज़ार, तीस हज़ार यानी एक लाख दो लाख डॉलर तक के लिक्विडेशन इस छोटे से पंप ने, dogecoin के इस छोटे से जंप ने यहाँ पे लिक्विडेट कर दिए। तो मार्केट को बस आपका पैसा चाहिए और आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि मार्केट को पैसा नहीं देना, मार्केट से पैसा लेना है, बस ये कोशिश होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं लिक्विडेशंस वाले जो रोड मैप हैं और ये जो हीट मैप हैं और ये जो रियल टाइम लिक्विडेशंस वाली आ, देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पे आप देखो पंप करने के बाद मे भी थोड़ा सा ऊपर जाके शॉर्ट की एक अच्छी ट्रेड बन सकती है dogecoin के अंदर, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं कि मौका मिलता है जहाँ पे लिक्विडेशंस होते हैं, लिक्विडेशन करने के बाद उस कॉइन में ट्रेड लेने का मौका हमको भी मिल सकता है, ठीक है। तो dogecoin में इस टाइम पे जंप आता हुआ तीन परसेंट का और अच्छे खासे लिक्विडेशन dogecoin ने फिर से कर दिए। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे नल्स की। Nuls mainnet V two point sixteen point zero will meet us on July eighteen. तो अठारह जुलाई को जो है इनका एक यहाँ पे मैनेट आने वाला है, नल्स मैनेट, ठीक है, और रिलीज़ होने वाला है। तो थोड़ा सा नल्स पे फोकस कीजिएगा एटीन से पहले, ठीक है। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर से ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।